साथियों मैं जब भी तेलंगना आता हूँ आप सभी लोगों की एक और छटपटाहर्ट समझ आती है आप लोगों ने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन इस तरह परिवारवादी राजलिती के सकंज में हमारा तेलंगना फस जाएगा परिवारवादियों को सिर्फ अपने बच्चों अपने बेटे बेटियों के भविश्य की चिंता होती है उन्हें देश के तेलंगना के दूसरे बच्चों का भविश्य बरबाद होने से कोई फर्क नहीं पड़ता और देश के लोगों को तेलंगना के लोगों को एक और बाद भी नोट करनी होगी ये जितनी भी परिवारवादी पार्टियां है उनकी नीव प्रस्टाचार पर खड़ी होती है परिवारवादी कॉंग्रेस का प्रस्टाचार पुरे देश ने देखा है परिवारवादी बियारेस का प्रस्टाचार पुरा तेलंगना देख रहा है कॉंग्रेस हो या बियारेस दोनों ही तेलंगना के लोगों के लिए घातक है इन दोनों से ही तेलंगना के लोगों को बचकर रहना है साथियों किसी भी जन प्रतिनिदी के लिए सबसे बड़ा पाप होता है अपनी जनता का भरोसा तोड़ना और यहां की राज्य सरकार ने तेलंगना के लोगों का भरोसा चकना चूर करने का पाप किया है कितनी सारी उम्मिदे लगाई थी आप लोगों ने लेकिन हर उम्मिद को तेलंगना सरकार ने तोड़ कर रख दिया यहां की सरकार अच्छी तरह जानती है कि पिछले नौ साल में उसने तेलंगना के लोगों को सिर्फ और सिर्फ दोखा दिया है उसने राज में एक के बाद एक भरती गोटा ले करके यहां के युवाओं के साथ भिश्वादगात किया है तेलंगना अंदोलनौक के वो दीन में कभी भूल नहीं सकता कितनी बड़ी बड़ी बाते कही गई थी कि हम यहां लाखों भरतियां करेंगे युवाओं को सरकारी नोकरी देंगे लेकिन आपको इन लोगों ने सिर्फ और सरफ जूठी दिया है तेलंगना में ब्रस्ता चार का जो खुला खेल चल रहा है इसका सबसे बड़ा नुकसान यहां के युवाओं को उठाना पड़ा है तेलंगना स्टेट पब्लिक सर्विस कमिशन स्कैम के बारे में कौन नहीं जानता है पिसले नौ वर्सों से तेलंगना के लाखों नौ जवान सरकारी भरतियों का इंतजार कर रहे है लेकिन यहां के सरकार ने सरकारी नौकरियों को अपने नेताओं की तीजोरी भरने का माध्यम बना दिया है साथियों तेलंगना की बारा उनिवर्सिटीज में हार एजुकेशन को तबहा करके यहां की सरकार ने लाखों नौ जवानों का भविश बरबात कर दिया है आज भी तेलंगना की उनिवर्सिटीज में तीन हजार से ज़्यादा टीचर्स के पद खाली पड़े है आज भी तेलंगना की सरकारी स्कूलों में टीचर्स की 15,000 से ज़्यादा पोस्ट खाली पड़ी है क्या ये इन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के साथ विश्वास गात नहीं है क्या दोखा नहीं है क्या इन लोगों ने आप से वाइदा किया था कि हर बेरोजगार को तीन हजार रुपिये का बत्ता देंगे ये वाइदा करके भी तेलंगना सरकार ने नौजवानों को सरब दोखा दिया विश्वास गात किया इन लोगों ने आप से वाइदा किया था कि गरीबों को दो बेडरूम वाले साथ लाग फ्लैट बना कर देंगे ये वाइदा भी यहां की सरकार पुरा नहीं कर पाई है ये लोग किसानों के एक लाख रुपिया तक के कर्च को माप करने की बात भी कहा करते थे लेकिन इस वाइदे पर भी इनकी सरकार ने तेलंगना के लोगों को सरफ विश्वास गात ही दिया है साथियों मुझे पता है कि तेलंगना की ग्रामिन पंचायते यहां के सरपंच यहां की सरकार से कितने गुस्से में हैं कितने नराज है यह बीजेपी की केंद्र सरकार है जिसने तेलंगना की ग्रामिन पंचायतों को बारा हजार करोर रुपिये से जादा सीधा देने का सुनिश्चित किया है यहां की ग्रामिन पंचायते जादातर काम सेंट्रल फंच से ही करा रही है के सियार सरकार यहां ग्रामिन पंचायतों के सामने लगातार मुश्किल खड़ी कर रही है इसलिए तेलंगणा की हजारों पंचायते भी अब यहां की परिवारवादी सरकार को पठखनी देने का इरादा कर चुकी है साथियों बीजेपी सरकार ग्रामिन अर्थिववस्ता को मजबूत करने के लिए गावों में जादा से जादा खर्च कर रही है पेड़ी प्रोक्रोर्मेंट के माध्यम से यहां के धान किसानों को पिछले नव साल में एक लाग तीस हजार करोड रुपिय से जादा दिये गए मन्रेगा के तहत तेलंगणा के गावों में करीब करीब पचीस हजार करोड रुपिय का काम कराया गया है PM किसान सम्मान निदी के जरिये भी तेलंगना के करीब 40 लाग किसानों के बैंकाते में 9000 करोड रुपिये सीधे बेजे गए है PM आवाश योजना के तहट जो करोडों घर बनाए गए है उनमसे भी 1000 करोड रुपिये ग्रामिन अर्थ बवस्ता में पहुँचे है साथियों BJP ने निरंतर प्रयास किया है कि किसानों को ससक्त करें उनके खर्च कम करें उनकी आए बढ़ाए हमने लागत का डेड़ गुणा MSP देने का बादा किया था हमने वो गरंटी को पूरा करके दिखाया हमने दाल की MSP पर रेकॉर्ड खरीदी करके हमारी गारंटी पूरी की हमने सुन्चाई के नेट्वर को ससक्त करने का बादा किया था वो गारंटी भी हमने पूरी की किसानों को कोल्ट स्कॉरिज की दिक्कत न हो इसके लिए दुनिया का सबसे बेड़ी बंडा रेंड योजने आपर पूरा काम हो रहा है आप जानते हैं कि जो साथ मेगा टेक्स्टाइल पार्क देश में बनने वाले हैं उनमें से भी एक यहां तेलंगना में बनने जा रहा है इन सभी प्रयासों का गाफ यहां के किसानों को होगा हमारे कॉटन ग्रोवर किसानों को होगा भाईव बहनों तेलंगना की सरकार ने गरीब दलीद पिछडे आदिवाच्यों को सिर्फ जूठे वादे दिये जूठी गोचनाएं दी लेकिन केंद्र की बीजेपी सरकार ने सही माइने में इन वर्गों को ससक्त किया है वारंगल सही इस पूरे खेत्र में बड़ी संग्या में आदिवासी और पिछडे समाज के लोग रहते हैं पहले की सरकारों में हमारे आदिवासी भाई बेनों के साथ सोतेला विहवार किया जाता था सडके हो पीने का पानी हो स्कूल हो अस्पताल हो हमारे ट्राइबल भाई बेहन का नंबर सबसे अंत में आता था आदिवासी छेत्रों के विकास के लिए बीजेपी ने पहले की सरकारों की सोच और अप्रोच दोनों को बदल दिया हमने आदिवासी छेत्रों में सैंकडों नए एकलब्य मॉडल स्कूल खोले हमने वन उपच के सही दाम देने के लिए मस्पी का दायरा बढ़ाया हमने जनदन केंद्रों के माद्दम से रोजगार के नए साधन तयार की आज आप देख रहे हैं कि इन आदिवासी छेत्रों में सिक्स लेन के फोर लेन के हाइवे बन रहे हैं इंदस्टियल कोरिडोर बन रहे हैं मिशन बोड पर फोर जीन नेटवर्क इस सुविजाएं तयार की जा रही है आदिवासी परिवारों में सिक्ल सेल एनिमेया के बहुत बड़ी दिक्कत है अब बीजेपी सरकार ने सिक्ल सेल एनिमेया को जड़ से हटाने के लिए भी अभियान शुरू किया है साथ क्यों आज कल कुछ लोग चुनाओं से पहले जनता को गुमरा करने के लिए जूठी गारंटी लेकर आ रहे हैं बीजेपी चुनाओं के लिए जूठी बाते या जूठी गारंटी कार नहीं बाड़ती अगर बीजेपी हर गरीब परिवार को मुप्त राशन देने की बात करती है तो पूरा राशन गरीब के कीचन तक पहुंचता है बीजेपी अगर आईश्मान भारत कार देती है तो पांच लाख रुपिये तक का मुप्त राश हर गरीब परिवार को मिलने लगता है अगर बीजेपी घर घर टॉइलेट बनाने का भ्यान शुरू करती है तो हर गरीब दलित पीडित पिछरे आदिवासी के घर तक सुवीदा पहुंचती है अगर बीजेपी घरीब परिवार की बहनों को मल से जल देने का बरोसा देती है तो ये काम पूरा करके भी दिखाती है तेलंगना की जनता ये सब कुछ अनुभव कर रही है इसलिए आज तेलंगना की आकांग्छा है आज तेलंगना की आसा पेक्छा है अपकी बार, बीजेपी सरकार, अपकी बार, अपकी बार, यही भाव, मैं यहाँ वारंगल मैं देख रहाँ, पूरे तिरंगरा मैं देख रहाँ, भायों बहनों, यह बड़ी संखा में आपकी मौझूद्गी, हाइदराबाद में उस परिवार की निंद हराम कर रही है, और मैं देख रहाँ, अब तेलंगना के लोगों ने, बाजपा की सरकार बनाने का फैसला कर लिया है, मैं फिर एक बार, आप सबको बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ, बहुत बहुत धन्वाद, मेरे ताथ बोलिए भारत माता की, जैए, दोनों हाथ उपर करके पुरी ताकत से बोलिए, भारत माता की, जैए, जैए,